हेलो, what's up guys, my name is Pnod Badu Thapa and today in this video we will see how to host your website for free on github in Hindi, तो चले guys, शुरू करते हैं So guys, आज मैं आपको बताने वाला हो कि किस तरीके से आपका जो भी यह static website जो आप create करते हो and आप देख सकते हो, currently यह मेरे c drive पे, it means मेरे local machine पे है and मैंने already इसको host कर चुका है, तो अगर मैं इस पे करता हूँ click and so 3 to 1 and भूंगा इस आप देख सकते हो, वो online host हो चुका है, जो मेर c drive पे मेरे local machine पे था, उसको मैंने free में host किया on github and आप देख सकते हो, coronavirus.github.io, तो guys, अब इस link को अगर आप अपने PC में भी on करोगे, तो भी यह आप आपको दिखाई देगा and this is it guys, आज आप वीडियो में यही देखने वाली कि किस तरीके से आप जो भी website create कर and अगर by hosting, then आप free में github में उसको host कर सकते हो, तो guys, मैं बताना चाहूंगा, if you really don't know कि github क्या है and अगर आपने कभी github पे काम किया भी नहीं, तो कोई टेंसर नहीं, मैंने already git tutorial in Hindi, आप देख सकते हो, मैंने complete github के उपर tutorial क्रेट कर चुका, यहां तक कि मैंने एक वीडियो बना किस तरीके से आपके machine का जो website, जो आपने creativity उसको दुनिया के सामने आप free में रख सकते हो, ठीक है, तो guys, आप बिना किसी देरी के शुरू करते हो, तो देखी, सबसे पहले guys, हमें अपना github.com account को open करना है, and जब आप github.com को open करोगे, तो guys, मेरा already login था यह, that's why मेरा login पे हमें एक repository create करना है, online folder create करना है, तो यहाँ पर प्लस sign देख सकते हो, यहाँ पर भी आप new पर देख सकते हो, ठीक है, तो आपको इस new पर कर देना है click, and then जब आप new पर करोगे click, to create a new repository, ठीक है, आपको आपके website का क्या नाम रखना है, वो यहाँ पर आपको लिखना पड़े यहाँ पर आप देख सकते हो, .github.io, यह आपको लिखना ही पड़ेगा, this is mandatory, ठीक है, तो here you have to write github.io, यह आपको लिखना ही पड़ेगा, and this is available, तो आप initialize the repository with a readme, चाहे तो click भी कर सकते हो, नई भी कर सकते हो, मैंने click कर दिया, बस हमारे एक readme create हो जाता है, and this is it guys, आप आपको website में सिर्पित नहीं करना था, now, अब आपको क्या करना है, जब यह page उपन हो गया, आपने एक online repo create कर ली, website का नाम दे दिया, आपको guys क्या करना है, github for windows, ठीक है, windows या mac, आप किसी के लिए भी इसको open कर सकते हो, basically हमारे पास एक desktop version है, you have to simply click on this desktop.github.com, alright, now यहाँ guys आप देख सकते हो, Mac, अगर आप Mac यूज करते हो तो, and अगर आप Windows MS है, तो basically Windows है, तो simply download for Windows 9 पर आप कर दीजे, click, and मैं बताना चाहूंगा, मैंने already इसको download कर चुका है, ठीक है, and जब आप इसको करोगे download, तो guys आप क्या कीजे, simply you have to come on the download section, जहाँ पे भी आप इसको करते जाएगा, I mean आपने किया install, then आपने किया login, simply तो आपके सामने ये page आजाएगा, यहाँ पे current repository जिस पे हम काम कर रहे है, basically जो host मैंने किया वाए यहाँ पे, वो जो अभी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यह वाला website जिसको host के है, वो basically current repo है, यह मेरा master branch है, and fetch origin, तो guys आपको क्या करना देखिए, आपको यहाँ पे यह जो दिखाई देता है, user यह जो arrow button इस पे click करना है, alright, and then आप आपको एक और website add करना है, right, तो यहाँ पे आप add पे click किजिए, clone repository पे click किजिए, alright, यहाँ github.com है, यहाँ पे आपके सारे project आ जाएंगे, फिर भी URL पे आपक को जाना है, यहाँ पे आपको जो दिखाई देते हैं, दिखो clone और download, इस पे आपको click करना है, and यह already clone with HTTPS, that is the secure, इसको आपको copy करना है, simply alright, तीक, यहाँ पे जाके आपको उस repo को कर देना है, paste, and you have to click on clone, this is it, and आप देख सकते हो, cloning coronavirus.github.io, and once जब यह clone हो जाएगा, तो गाइस, एक page open होने वाला, and आप देख सकते हो, and this is it, तो हमारा यह page open हो चुका, fetch origin, and perfect, तो यहाँ पे no local changes, you have three options, तो आप open in sublime text, show in explorer view on github, आपको show in explorer पे click करना है, यह आपका official page है, जब भी आप host करते हो, तो वहाँ पे आप क्या करते हो, publican underscore HTML में करते हो, यहाँ पे official page है, आपको क्या करना है, आपको make sure करना है कि आपको कौन से file इस पे add करने, यहाँ पे already guys, मैंने उस file को include करके रखा, static corona आप देख सकते हो, इसको कर लेता हूँ, मैं copy, ठीक है, नहीं तो guys, आप इसको drag and drop भी कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं, dag and drop, this is it, इस तरिके से आपने इ इसको commit कर सको, my corona website, आप इस तरिके से लिख सकते हो, description में आप लिखो ना लिखो, it's totally up to you, but आपको at least यह तो fill करना ही पड़ेगा, ताकि आप commit कर सको, and once जब आप इसको कर दोगे commit, तो this is it guys, now you have to only click on push origin, मतलब यह आपका commit successful हो जाएगा, and यहाँ पर आप देख सकते हो, writing object 26%, alright, and total 23% हो चुका है, fetching origin, hang on बता रहा है, alright, and this is it complete, यहाँ पर मुझे चलना लागा है, जो पहले आपका page ऐसा दिखाए देता है, we have only readme.md page, इसको करता हूँ, click and this is it guys, आप देख सकते हो, हमारे सारे page आचुके है, दो commits and हमारा सब कुछ काम हो चुका है, अब यह आपक इस time कभी लगे, change करना हो तो प्रीनेम कर सकते हो, सबसे नीचे आना है, यहाँ पर आप देख सकते हो guys, github pages, so यहाँ पर देख सकते हो github pages currently disabled, तो आप यहाँ पर none पर करो, click, master branch पर कर दो, click and this is it guys, आप देख सकते हो, again आपको नीचे आना, now your site is ready to be published at this one, तो इस पर आप notice करो कि यह green में convert हो चुका होगा, तो मैं एक बार वापस अपने official site पर चलता हूँ, यहाँ पर मैं आया and again मैं अपने setting पर चलता हूँ, just आप check करते हो, make sure करो कि वो all right guys, आप देख सकते हो, your site is published at this one and boom guys, आप देख सकते हो, just मैं आपके सामने सिर्फ 5 minute में इसको live host करके दि तो आप एक क्या करना है, इस आपको file पर जाना है, here we have a option वाला option ठीक है, इस पर आप एक बार click करो and make sure करो कि आप जिस account से open हो, अपने official GitHub के page पर, मैं आपको back चलके लेके जाता हूँ, यह आपका जो official GitHub का page है, ठीक है, यहाँ पर आप नाम देखे, that is आपको दिखाई सबसे जादी important है, यह कि account आप जिस में आपने repo create किया है, उसी account से आपका यह login हो, बस इतना ही आपको make sure करना, बाकि सब काम आपका behind the scene GitHub कर देता है, so this is it guys, आज इस वीडियो के इतना ही, and really hope guys, आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आगा, तो मैं बताना चाहूँगा guys, म आप ऐसे awesome वीडियो को miss ना करे, कुछ भी doubt हो तो बे फिकर हो के नीचे comment कीजिए, मैं आपकी जरूर हल्प करूँगा, so till then guys, thank you so much, take care.